Welcome to Blackboard friends. आज हम आपके साथ कॉम्बिनेशन सीरीज़ का तीसरा और आखिरी लेक्चर डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें हम लोग कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे और साथ ही साथ आपके एनसीईआरटी एक्सरसाइज 7.4 के सभी क्वेश्चंस का सॉल्यूशन भी ढूंढने का कोशिश करेंगे। अगर आप इस लेक्चर का pdf डाउनलोड करना चाहते हैं तो सिंपली हमारे इस Telegram channel को ज्वाइन करिए, वहाँ से pdf आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक, चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है determine n if two N C three is to N C three बराबर किसके, तो बारह अनुपात एक के बराबर है। ठीक है, सीधे सीधे एनसीईआरटी क्वेश्चन है। हालांकि इस पे बेस्ड मैंने एक और क्वेश्चन पिछले लेक्चर में आपसे ऑलरेडी करा दिया है, तो ये आपसे बन जाना चाहिए, लेकिन फिर भी इसका सॉल्यूशन हम लोग देख लेते हैं। ठीक, अब इसमें दो टर्म है, टू एन सी थ्री किसके साथ है, तो एन सी थ्री के साथ अनुपात दिया गया है। तो मैंने पहले टू एन सी थ्री निकाल लिया, फिर आपने N C three find out कर लिया और फिर इसके अनुपात को निकाल लेंगे। ठीक, तो देखिए अगर टू एन सी थ्री को फाइंड आउट करने जाते हैं तो इसको एन सी आर के फॉर्मूला पे क्या लिखा जा सकता है, तो two n factorial upon two n minus three factorial into three factorial. ठीक ना। अब देखिएगा, क्या टू एन को हम टू एन माइनस थ्री के टर्म में तोड़ सकते हैं क्या, तो बिल्कुल तोड़ सकते हैं। तो हमने क्या लिख दिया टू एन को, two n minus three factorial into two n minus two into two n minus one into two n. ये मैंने लिख दिया टू एन फैक्टोरियल कुछ इस तरीके से, और two n minus three factorial को ऐसा ही छोड़ दिया और थ्री फैक्टोरियल को वन टू इंटू थ्री लिख दिया, चलेगा। अच्छा देखिए, two n minus three factorial से ये two n minus three factorial cancel हो गया, क्या बच गया, तो two n minus two into two n minus one into two n, और बटा में कितना हुआ, तो तीन दूना छः। ये आपका वैल्यू किसका आया, तो टू एन सी थ्री का आया। अब हम निकालने जा रहे हैं एन सी थ्री का, तो इसको भी सेम फॉर्मूला ब्रेक करेंगे तो इसको लिख सकते हैं क्या, एन फैक्टोरियल बटा n minus three factorial into three factorial. ठीक, अब एन फैक्टोरियल को हमने यहाँ तोड़ दिया है एन माइनस थ्री फैक्टोरियल के टर्म में, तो कैसे लिख दें, n minus three factorial into n minus two into n minus one into n, और जो डिनोमिनेटर में है एन माइनस थ्री फैक्टोरियल इसको ऐसे ही छोड़ दिया और थ्री फैक्टोरियल के बदले क्या लिख दिया, सिक्स। क्यों, क्योंकि थ्री फैक्टोरियल मतलब one into two into three, multiply करेंगे तो कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, तो मैंने वही लिखा है। अब एन माइनस थ्री फैक्टोरियल से ये n minus three factorial cancel हो गया, तो एन सी थ्री क्या बच गया, तो n minus two into n minus one into n बटा छः। ठीक, आपने दोनों का वैल्यू निकाल लिया। अब रेशियो कह रहा है तो हम इसको क्या करेंगे, भाग दे देंगे। देखिए तो टू एन सी थ्री के बदले हमने क्या लिख दिया, जो आपने यहाँ पे ये वैल्यू निकाला था ना, इसको हमने सीधे सीधे यहाँ पे पुट कर दिया, ये वाला देख रहे हैं ना, two n minus two into two n minus one into two n बटा सिक्स, और ये क्या है, तो जो यहाँ पे एन सी थ्री का आपने वैल्यू ये निकाला है, नीचे जो दिखा गया है, इस चीज़ को उठा के आपने यहाँ रख दिया। किसके बराबर है, तो क्वेश्चन कह रहा है कि बारह बटा एक के बराबर है, बारह अनुपात एक दिया गया है, ठीक। अब इस सिक्स से ये सिक्स कैंसिल हो गया, ठीक। अब यहाँ से देखिएगा तो जो सिंप्लीफिकेशन है वो कुछ इस तरीके से है कि टू एन माइनस टू में से मैंने टू कॉमन ले लिया तो कितना बच गया, एन माइनस वन बच गया, और टू एन माइनस वन वैसे ही रहने दिया, टू एन को भी वैसे ही रहने दिया, और जो डिनोमिनेटर में था n minus two into n minus one into n, इसको भी छोड़ दिया। अब ये एन से एन कैंसिल हो गया, एन माइनस वन से ये एन माइनस वन कैंसिल हो गया, तो क्या बच गया, कितने के बराबर है ये, बारह बटा एक के बराबर है। तो इधर बच गया ये टू, इस टू से मल्टीप्लाई हुआ तो फोर हो गया, और टू एन माइनस वन बटा ये एन माइनस टू किसके बराबर, तो बारह बटे एक के बराबर है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन यहाँ से कर सकते हैं क्या, कुछ तिरछा तिरछी गुना, तो क्या आएगा एट एन माइनस फोर किसके बराबर होगा, तो twelve n minus twenty four के बराबर होगा, ठीक। और यहाँ से अगर आप सिंप्लीफिकेशन करेंगे तो एन का मान कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, जो कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। चलिए अब दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है how many chords can be drawn through twenty one points on a circle, ठीक है। कॉर्ड्स का मतलब होता है ज्या। कह रहा है कि एक सर्कल के 21 बिंदुओं से कितनी ज्या आप खींच सकते हैं, ठीक है ना। ज्या क्या होता है समझते हैं ना, कि सर्कल के बाउंड्री पे कोई भी दो पॉइंट ले लीजिए और उसको मिलाने वाली जो लाइन होगी वो उसकी ज्या होती है, ठीक। अच्छा देखिए, तो कितनी ज्या खींच सकते हैं इसको कैसे निकालें, तो कह रहा है कि a chord can be drawn by joining any two of the twenty one given points. twenty one points दिए गए हैं सर्कल के बाउंड्री पे, उसके सर्कमफ्रेंस पे, ठीक है। और किसी भी दो अगर पॉइंट को आप मिला देंगे तो एक ज्या बन जाएगा, ठीक है। तो क्या इसको ऐसे लिख सकते हैं कि टोटल 21 दिए गए हैं और एक कोड के लिए दो की ज़रूरत है, तो रिक्वायर्ड नंबर कितना आएगा, तो 21 सी टू। तो एन सी आर का फॉर्मूला ब्रेक करेंगे तो 21 फैक्टोरियल बटा 21 into twenty one minus two factorial, ठीक। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, 21 फैक्टोरियल को हमने 19 फैक्टोरियल इंटू ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी कर दिया और ये 2 फैक्टोरियल को 1 इंटू टू कर दिया है, और 21 माइनस टू कितना हो गया, तो 19 फैक्टोरियल हो गया। अब ये 19 फैक्टोरियल इस 19 फैक्टोरियल कैंसिल करेगा और दो से ये 20 कितना में कैंसिल हुआ, तो 10, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, 210। तो इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा, 210 कोड्स को आप यहाँ ड्रॉ कर सकते हैं। सीधे सीधे एनसीईआरटी क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चन हम अभी एनसीईआरटी के ही डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, समझ आ गया इतना। आगे बढ़ें। अच्छा, बहुत सारे लोग आप में से ऐसे हैं जिनने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। आपका ही चैनल है यार, कर दो सब्सक्राइब, हम तो बस इस पर काम करने वाले साधारण जन है, ये सब आपका है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन 3 कह रहा है find the number of ways of selecting 9 balls from 6 red balls, 5 white balls and 5 blue balls if each selection consist of 3 ball of each colour. ठीक है, थोड़ा क्वेश्चन कह रहा है कि आपको 9 बॉल्स का सिलेक्शन करना है। कितने बॉल्स का? तो टोटल 9 बॉल्स का सिलेक्शन आपको करना है। कलर कौन कौन से दिए गए हैं? तो रेड है, वाइट है एंड ब्लू है, 3 कलर्स हैं और सभी कलर्स के तीन तीन बॉल सेलेक्ट करने हैं। ठीक, तो देखिए कैसे इसको बनाते हैं। टोटल बॉल्स आपको कितने सेलेक्ट करने हैं, दिए गए हैं नहीं, कितने सेलेक्ट करने हैं, तो आपको 9 सेलेक्ट करने हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि रेड कितने हैं, 6 बॉल्स हैं, वाइट वाले 5 बॉल है और ब्लू वाला कितना है, 5 ही बॉल है। तो सबका तीन तीन सेलेक्ट करना है ना, तो 3 रेड बॉल सेलेक्ट करना है कितने में से, 6 में से। क्वेश्चन में दिया गया था कि 6 लाल बॉल हैं, तो 6 में से कितने का सिलेक्शन होगा, 3 का। तो कितने तरीके से हो सकता है, तो क्या ये सिक्स सी थ्री हो जाएगा क्या, 6 में से 3 का सिलेक्शन कर रहे हैं। फिर से 5 व्हाइट बॉल में से 3 का सिलेक्शन करना है, इसको कैसे लिख दें, फाइव सी थ्री लिख दें। और 3 ब्लू बॉल का सिलेक्शन करना है कितने में से, तो 5 में से। ये मैं खुद से नहीं कह रहा हूँ, क्वेश्चन कह रहा है कि 5 ही ब्लू बॉल्स हैं। तो इसको कितने तरीके से कर सकते हैं, तो फाइव सी थ्री तरीके से कर सकते हैं क्या। तो जो रिक्वायर्ड नंबर है कितना होगा, six C three into five C three into five C three. ये वाइट वाले का, सॉरी रेड वाले का हो गया, ये आपको वाइट वाले का हो गया और ये ब्लू वाले का हो गया। ठीक, अब इसको सिंप्लीफाई करना है तो इसमें दो चीज़ आपको निकालना पड़ेगा, एक सिक्स सी थ्री का वैल्यू और एक फाइव सी थ्री का, क्योंकि ये बराबर है तो इसके बदले भी सेम वैल्यू पुट कर देंगे, आंसर हो जाना है। तो देखिए सिक्स सी थ्री को हमने ब्रेक किया तो six factorial upon three factorial into six minus three factorial. अब 6 फैक्टोरियल को 3 फैक्टोरियल के टर्म में तोड़ दिया तो कितना होगा, बोलिए मेरे साथ, 3 factorial into 4 into 5 into 6 upon ये 3 फैक्टोरियल ऐसे ही रह गया और 6 माइनस थ्री मतलब फिर से 3 फैक्टोरियल है, तो उसको क्या लिख दे, 1 इंटू टू इंटू थ्री लिख दे क्या। हाँ चलिए बढ़िया। अब ये 3 फैक्टोरियल से ये 3 फैक्टोरियल कैंसिल हो गया, ये 2 से ये 4 कैंसिल हो गया, और ये थ्री से ये सिक्स को भी मैंने कैंसिल किया, कितना बच गया ट्वेंटी। मतलब सिक्स सी थ्री का वैल्यू आपके पास कितना मिला, ट्वेंटी मिला। एक और चीज़ निकालना था, देखिए यहाँ पे दिख रहा है फाइव सी थ्री निकालना था, तो मैंने यहाँ फाइव सी थ्री भी निकाल लिया है। कैसे, तो five factorial upon three factorial into five minus three factorial. फिर से फाइव को थ्री फैक्टोरियल के टर्म में तोड़ा तो three factorial into four into five और upon three factorial into one into two, क्योंकि पाँच में से तीन घटा है तो दो आया है। कैंसिल करने पे कितना आया, टेन आया। तो आप वैल्यू पुट करिए, सिक्स सी थ्री था तो उसके बदले हमने ट्वेंटी रख दिया, यहाँ पे हमने निकाला है। फिर था फाइव सी थ्री, कितना लाया है टेन, तो हमने टेन रखा। एक और फाइव सी थ्री था तो हमने फिर से टेन रखा और मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना हो गया टू थाउजेंड टोटल आपका इसका आंसर आया। ठीक है, समझ आया? एनसीईआरटी क्वेश्चन है, अच्छे से करेंगे, अगर दिक्कत हो तो कमेंट में ज़रूर हमें बताइएगा। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। चौथा क्वेश्चन, क्वेश्चन कह रहा है कि in how many ways can one select a cricket team of eleven from seventeen players. मतलब कितने तरीके से आप ग्यारह लोगों की एक क्रिकेट टीम का चयन कर सकते हैं, कितने में से, तो सत्रह खिलाड़ियों में से। इन विच, जिसमें only five players can bowl, सिर्फ पाँच प्लेयर्स ऐसे होंगे जो बॉल फेंक सकते हैं। If each cricket team of eleven must include exactly four bowlers, कि पाँच ऐसे थे जो बॉल कर सकते थे, लेकिन हर एक टीम में सिर्फ आपको चार बॉलर्स ही रखने हैं। ठीक है, एक बार क्वेश्चन फिर समझते हैं। क्वेश्चन को ना थोड़ा हम अपनी भाषा में समझते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि टोटल सत्रह प्लेयर्स आपको दिए दिए गए हैं। ठीक है, सत्रह प्लेयर्स आपको दिए गए हैं। उन सत्रह में से पाँच ऐसे प्लेयर्स हैं जो बॉल कर सकते हैं। ठीक है, आपको पता है ना क्रिकेट टीम है तो बॉलर होगा, बैट्समैन होगा, फिर आपको ऑलराउंडर भी देखने को मिल सकता है। तो क्वेश्चन क्या बोला, सत्रह में से पाँच लोग बॉल कर सकते हैं। ठीक, अब आपको क्रिकेट टीम बनानी है, कितने प्लेयर्स का, तो ग्यारह प्लेयर्स का क्रिकेट टीम बनाना है। ठीक है, अच्छा आप लोग क्रिकेट खेलते हैं तो बारह लोगों का नहीं खेलते हैं ना, एक बोरो प्लेयर बोरो प्लेयर रख के ग्यारह का ही खेलिएगा आप लोग भी। ठीक है, क्वेश्चन के हिसाब से ये सही है बिल्कुल। तो ग्यारह प्लेयर्स का आपको टीम बनाना है और टीम इस तरीके से बनाना है कि उसमें सिर्फ चार बॉलर रह सकते हैं। एग्जैक्टली मतलब ना चार से कम हो सकते हैं ना ही चार से ज़्यादा हो सकते हैं। इस तरीके से आपको टीम बनानी है। ये सीधे सीधे आपके एनसीईआरटी का एक क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, अब देखिए कि इस क्वेश्चन को कैसे सिंप्लीफाई करें। तो आपको थोड़ा सा डेटा जो है ध्यान रखना है। टोटल सत्रह प्लेयर्स हैं, बॉल करने वाले पाँच है, उसमें आपको ग्यारह लोगों की टीम बनानी है, जिसमें से चार बॉलर ही हो सकते हैं, ना चार से ज़्यादा ना ही चार से कम। चलिए इस क्वेश्चन को बनाते हैं। बनाने का पहले इमरान साहब का एक डायलॉग, सबसे पहले आपने घबराना नहीं है, ठीक है, घबरा तो ऐसे ही गए। चलिए बनाते हैं। देखिए जो टोटल प्लेयर्स आपको दिया गया है, मैंने लिख लिया कितना, सेवनटीन। उसमें बॉलर्स कितने हैं तो फाइव है, सबको मैंने लिख लिया कि हम भूले नहीं। अच्छा, जब सत्रह में से पाँच प्लेयर बॉलर्स हैं तो बाकी कितने बच गए, बारह बच गए, ठीक। अच्छा देखिएगा, एक टीम में प्लेयर्स कितने रखने हैं आपको, तो ग्यारह रखने हैं, चलेगा ना। अच्छा, number of bowlers in a team, उस ग्यारह में से कितने बॉलर रखने हैं, तो चार को रखने हैं, ठीक है। अब जो जो दिया गया था हमने लिख लिया। अच्छा देखिएगा बुआ, चार बॉलर्स का सिलेक्शन करना है कितने में से, तो पाँच में से। टोटल कितने बॉलर्स दिए गए थे, पाँच ही ना, सत्रह में से पाँच को बॉलर था और उस पाँच में से चार का सिलेक्शन करना है, तो फोर बॉलर्स को सेलेक्ट करना है पाँच में से, तो कितने तरीके से कर सकते हैं, तो फाइव सी फोर तरीके से कर सकते हैं क्या। यहाँ पे एक छोटी सी गलती होती है कि हम सत्रह में से चार का कर लेते हैं, तो सत्रह पूरा बॉलर थोड़े था, बॉलर तो पाँच ही था, इसलिए इसका सिलेक्शन कितने तरीके से होगा, तो फाइव सी फोर तरीके से होगा। अच्छा देखिए, जब चार लोगों का आपने चयन कर लिया तो सीट कितना बच गया, और सात ही बचा ना, ठीक है। लेकिन सिलेक्शन के लिए और कितने लोग उपलब्ध हैं, तो पाँच लोगों को तो निकाल दिया था, तो टोटल कितने लोग आपके पास उपलब्ध हैं, बारह लोग उपलब्ध हैं क्या। सत्रह में से पाँच का आपने कर लिया था, और टीम में कितना जगह खाली है, तो चार बॉलर का कर लिया तो कितना जगह है, सात है। मतलब इस बारह में से ही इस सात का सिलेक्शन करना है, तो कितने तरीके से कर सकते हैं, तो ट्वेल्व सी सेवन तरीके से कर सकते हैं क्या। कोई दिक्कत नहीं है ना, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते, दिक्कत है वीडियो को पॉज करिए, थोड़ा बैक जाइए, फिर से देखिए। बैक जाने में कोई बुराई नहीं है, शेर एक कदम पीछे हटता है तो छलांग भी लगाता है, इस चीज़ को याद रखिएगा। अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं कि रिक्वायर्ड वे ऑफ सिलेक्शन क्या हो सकता है। तो ये बॉलर वाला है फाइव सी फोर, पाँच में से चार का सिलेक्शन हुआ था, और ये बाकी रिमेनिंग सात लोगों का है कितने में से, बारह में से, तो ट्वेल्व सी सेवन। इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आंसर हो जाएगा। और फाइव सी फोर को क्या लिखते हैं, फाइव फैक्टोरियल बटा four factorial into five minus four factorial into twelve C seven क्या लिख दे, तो बारह फैक्टोरियल बटा सेवन फैक्टोरियल इंटू बारह माइनस सात फैक्टोरियल। और फर्दर आपने फाइव फैक्टोरियल को फोर फैक्टोरियल इंटू फाइव में तोड़ा, फोर फैक्टोरियल ऐसे ही यहाँ रह गया और पाँच में से चार घट के एक हो गया, फोर फैक्टोरियल से फोर फैक्टोरियल कैंसिल हो गया, बच क्या गया फाइव, जो फाइव हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक। अब इसको देखिए, बारह फैक्टोरियल को हमने सात के टर्म में तोड़ दिया, तो सात फैक्टोरियल इंटू आठ इंटू नौ इंटू दस इंटू ग्यारह इंटू बारह, बारह से ज़्यादा नहीं जाना, इतना काफ़ी है।
बटा अब ये कितना है, तो यहाँ पे बच गया है बारह माइनस सात मतलब पाँच फैक्टोरियल, तो one into two into three into four into five. अच्छा फ्लो में सिक्स नहीं बोल देंगे आप लोग, ये सेवन फैक्टोरियल से सेवन फैक्टोरियल कैंसिल हो गया, तो फाइव तो पहले वाले में के ये है, ठीक है ना, और इधर क्या बच गया, आठ गुना नौ गुना दस गुना ग्यारह गुना बारह और बटा में दो गुना तीन गुना चार गुना पाँच। इसको आप गुना और भाग कर लेंगे तो आपका आंसर कितना आ जाना है, आंसर होगा three thousand nine hundred sixty, तीन हज़ार नौ सौ साठ टोटल तरीके हो सकते हैं ग्यारह लोगों का टीम बनाने के लिए, ठीक है ना। ड्रीम इलेवन पे बहुत टीम बनाते हैं, थोड़ा वहाँ पे कभी कॉम्बिनेशन यूज़ करके देखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि a bag contains five black six red balls, पांच काले और छः लाल गेंद एक बैग में है। Determine the number of way, तरीका बताना है, in which two black and three red balls can select, कि कितने तरीके से आप दो ब्लैक और तीन लाल गेंद का चयन कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन समझ गए, चलिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं। अब देखिए टोटल ब्लैक बॉल कितना था, पाँच, कितने ब्लैक बॉल का चयन करना था, दो, तो इसका कितना तरीका हो सकता है, तो फाइव सी टू तरीका हो सकता है क्या। वैसे ही लाल के लिए देखेंगे, टोटल लाल बॉल कितनी थी, छः, अब कितनी चाहिए थी, तीन, तो इसका तरीका कितना हो सकता है, तो सिक्स सी थ्री इसका तरीका हो सकता है। दोनों का आपने अलग अलग निकाल, तो इस केस में जो रिक्वायर्ड नंबर ऑफ सिलेक्शन होगा कैसे होगा, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो फाइव सी टू को हमने सिक्स सी थ्री के साथ मल्टीप्लाई किया, फाइव सी टू कितना लिख दिया, five factorial upon two factorial into three factorial. अब आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं, मैंने माइनस यहाँ पे सीधे गायब कर दिया है, आप उसको माइनस करके लिखेंगे तो इतना ही आएगा। सिक्स सी थ्री को हमने लिख दिया six factorial upon three factorial into three factorial, multiply किया तो फाइव फैक्टोरियल को थ्री फैक्टोरियल के टर्म में यहाँ तोड़ दिया मैंने, देख रहे हैं ना, इस फाइव फैक्टोरियल को हमने तोड़ दिया कितने, थ्री के टर्म में, तो क्या गुना करेंगे, तो चार को और पाँच को, और टू फैक्टोरियल को सीधे टू लिख दिया, थ्री फैक्टोरियल छोड़ दिया, थ्री फैक्टोरियल से थ्री फैक्टोरियल कैंसिल हो गया, क्या बच गया, बीस बटा दो, यहाँ पे मैंने छोड़ दिया पाँच गुना चार बटा दो। अगला है सिक्स फैक्टोरियल, इसको हमने तोड़ दिया थ्री फैक्टोरियल के यहाँ टर्म में, और क्या गुना करना पड़ गया, तो four into five into six, और रिमेनिंग थ्री फैक्टोरियल ऐसे ही छोड़ दिया, और अगले थ्री फैक्टोरियल को टू इंटू थ्री लिख दिया, क्योंकि वन से मल्टीप्लाई करने में कोई फ़र्क तो पड़ता नहीं है। ये थ्री फैक्टोरियल इस थ्री फैक्टोरियल को कैंसिल कर गया, तो क्या बच गया, four into five into six upon two into three. जब यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे आप लोग, डिवाइड करेंगे तो राइट आंसर कितना आएगा, टू हंड्रेड आएगा। तो मतलब दो सौ तरीके आपके हो सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि in how many ways can a student choose a program of five courses if nine courses are available and two specific courses are compulsory for every student. ठीक है, ये बिल्कुल आप जो ग्रेजुएशन की पढ़ाई करते हैं ना वैसे ही हो गया। कह रहा है कि टोटल नौ प्रोग्राम दिए गए हैं, नौ कोर्स दिए गए हैं, आपको किसी एक प्रोग्राम को सेलेक्ट करना है जो कितने कोर्स का होने वाला है, फाइव कोर्स उसमें रहने चाहिए, और दो ऐसे कोर्स है जो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, इस पाँच में से ही है वो। ठीक है, दो तो सबको लेना है, बाकी तीन का चयन आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। ठीक है, अब देखना, दो कोर्स तो सबके लिए कंपलसरी है, ठीक, पाँच का आपको लेना था तो पाँच में से दो कंपलसरी है तो कितना बच गया आपके पास, तीन ही बच गया ना जिसका चयन आपको करना होगा। दो तो पढ़ना ही पढ़ना है, जैसे अभी हिंदी इंग्लिश होता है ना, पढ़ना ही पढ़ना है, वही बात है, तो तीन का चयन करना है। अब देखिएगा कि टोटल नौ कोर्स थे, ठीक है, जिसमें से दो तो आपको फिक्स करके दिया गया था, तो कितने बच गए, सात कोर्स बच गए ना। ठीक है, तो सात में से कितने का सिलेक्शन करना है, तो जो बचा हुआ तीन कोर्स आपके पास है वही करना है। तो इसके लिए पॉसिबल वे क्या हो गया, तो सेवन सी थ्री हो गया। इसको ब्रेक करेंगे तो seven factorial upon three factorial into seven minus three factorial, और इसको सिंप्लीफाई कर दिया तो कितना आ गया, थर्टी फाइव, मतलब पैंतीस टोटल तरीके हैं कोर्स को सिलेक्शन का। ठीक है, एक बार फिर से रिपीट कर देते हैं। टोटल नौ कोर्स दिया गया है, आपको एक प्रोग्राम सेलेक्ट करना है पाँच कोर्स का, जिसमें से दो तो पढ़ना ही पढ़ना है, तो कितना और आपको चूज करना है, तीन का करना है। अच्छा, नौ में से दो तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, फिक्स किया गया है, तो कितने बच गए, तो सात में से ही तीन का चयन करना है, इसलिए मैंने क्या लिखा सेवन सी थ्री, और इसको यहाँ पे सॉल्व कर दिया तो कितना आ गया, टोटल थर्टी फाइव। ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो गया। मुझे लग रहा है कि एनसीईआरटी में एक या दो क्वेश्चन और है जो मैंने छोड़ दिए हैं, और इसलिए नहीं कि मतलब कि कुछ मुश्किल टाइप का है, बल्कि इसलिए कि वो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। अगर उसको आप बना लेंगे तो एनसीईआरटी 7.4 आपका कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि आज के लेक्चर में हमने जितना वीडियोस में जितने सारे क्वेश्चंस देखे ना, सब के सब एनसीईआरटी के एक्सरसाइज 7.4 का ही क्वेश्चन था। ठीक, आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा। Thank you for watching, thank you very much.